garibsasbahukevhholebhature। ये क्या, आपकी दवाइयाँ यहाँ ऐसे ही रखी हुई थी, आपने अभी तक दवाई नहीं खाई?
मैं तो सो रहा था, सुबह की दवाइयां तो गायत्री बहू ही मुझे उठा कर देती है, लेकिन आज उसने मुझे उठाया ही नहीं।
मयंक, ओ मयंक।
जी माँ।
ये गायत्री बहू कहाँ है? तेरे बाबूजी को दवाई भी नहीं दी, ऊपर से सुबह से कहीं दिख भी नहीं रही है।
पता नहीं माँ, मैं भी कब से ढूंढ रहा हूँ। गायत्री बिटिया, ऐसे उदास मत हो, दुर्गा माँ सबकी सुनती हैं, तेरी भी सुनेंगी।
पंडित जी, सालों से मैं इसी की तो आस लगा रही हूँ, इसी इंतजार में हूँ कि दुर्गा माँ मेरी कब सुनेंगी। शादी को नौ साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक मेरी सूनी गोद नहीं भरी है। एक औरत का जीवन तभी पूरा सफल हो पाता है जब वो एक माँ बनती है। माँ, मेरी इस सूनी गोद को भर दे और मुझे औलाद के रूप में एक कन्या दे दे दुर्गा माँ। ये कहते हुए गायत्री दुर्गा माता के चरणों में बैठकर रोने लगती है। एक औरत के लिए शादी के नौ साल बाद तक भी माँ नहीं बन पाना किसी श्राप से कम नहीं होता। अरे गायत्री बहू, तू सुबह सुबह कहाँ चली गई थी? माँ जी, आज मंगलवार है ना, इसीलिए मैं दुर्गा माता के मंदिर गई थी, उनसे प्रार्थना करने की इस सूने आंगन को बच्चों की किलकारियों से गुंजवा दे। बहू, मैं एक औरत हूँ और एक माँ भी, इसलिए मैं तेरी ममता की तड़प समझती हूँ। दुर्गा माँ जल्दी तेरी सूनी गोद भरेंगी। चल अब जल्दी से मेरे साथ छोले भटूरे बनवाने की तैयारी करवा, दस बजने वाले हैं, फिर हमें ठेला भी लगाना है। गायत्री और रजनी मिलकर अब जल्दी जल्दी छोले भटूरे बनाने की तैयारी करते हैं और रोज की तरह अपना छोले भटूरे का ठेला ले जाकर बाजार में निकल जाते हैं।
अरे बहन जी, दो प्लेट गरम गरम छोले भटूरे तो लगाना। और हाँ, साथ में गाजर और नींबू का अचार थोड़ा ज्यादा देना।
जहां गायत्री गर्मा गर्म भटूरे तलती है, वहीं दूसरी तरफ रजनी कस्टमर को छोले भटूरे देने का काम करती है। दोनों सास बहू काफी समय से छोले भटूरे बेचने का काम कर रही थी। वहीं मयंक अपने गांव में सेठ के गोदाम में हिसाब का सारा काम देखता था। किशोर की तबीयत ज्यादातर खराब रहती थी, इसलिए वो घर में रहकर आराम करता था।
आंटी आंटी, क्या आपके पास अभी छोले भटूरे हैं?
हाँ बेटा, अभी एक प्लेट छोले भटूरे हैं, क्या तुम्हें चाहिए?
जी आंटी, लेकिन एक प्लेट कितने की है? क्या पच्चीस रुपए की? लेकिन मेरी माँ ने तो मुझे बस एक रुपये दिए हैं और मेरा कब से छोले भटूरे खाने का मन था। अब तो मुझे रोज एक एक रुपया जमा करना पड़ेगा, तभी मैं छोले भटूरे खा पाऊंगी।
बेटा, अगर आपका छोले भटूरे खाने का इतना ही मन है तो आपको सिर्फ एक रुपए में छोले भटूरे दे देती हूँ।
सच्ची आंटी?
हाँ बेटा। गायत्री गर्मा गर्म छोले भटूरे तलती है और छोटी सी बच्ची को सिर्फ एक रुपए में ही छोले भटूरे दे देती है। ये क्या बहू, तूने आज फिर इस बच्ची को एक रुपए में छोले भटूरे दे दिए। जब भी कोई हमारी ठेले पर छोटा बच्चा आता है तो तू उसे एक दो रुपए में छोले भटूरे क्यों दे देती है?
माँ जी, इन बच्चों में न जाने क्यों मुझे अपने बच्चे दिखाई देते हैं। अगर मेरे भी बच्चे होते तो उनकी उम्र के ही इतने ही होते, इसलिए मैं अपने बच्चे समझकर इन बच्चों को एक रुपए में छोले भटूरे दे देती हूँ। गायत्री के मन की ममता देख रजनी की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं, जिसके बाद अब रजनी भी अपनी बहू के साथ बच्चों को एक रुपए में छोले भटूरे देती है। गायत्री और रजनी के छोले भटूरे के ठेले पर जब भी कोई बच्चा छोले भटूरे खाने के लिए आता तो गायत्री उसे हमेशा एक रुपए में छोले भटूरे दे दिया करती थी। ऐसे ही एक दिन,
अरे घर पर कोई है क्या?
अरे चंपा, तुम इतने दिनों बाद कैसी हो?
मैं तो अच्छी हूँ, तुम बताओ कैसी हो?
मैं भी बस ठीक हूँ। अब क्या दरवाजे पर ही खड़ी रहोगी या अंदर भी आओगी? मैं गायत्री बहू से गर्मा गर्म चाय बनवाती हूँ।
चाय मैं किसी और दिन पीऊंगी, मैं तो तुम्हें यहाँ न्योता देने के लिए आई थी। परसों मेरी बहू की गोद भराई की रस्म है, तो तुम जरूर आना।
अरे ये भी क्या कोई बोलने की बात है, मैं और मेरी बहू जरूर आएंगे।
रजनी बहन, तुम अकेले ही आना, अपनी बहू को मत लाना। शादी के नौ साल बाद तक भी तुम्हारी बहू अब तक माँ नहीं बन पाई है। ऐसी औरतें बांझ कहलाती हैं और मैं नहीं चाहती ऐसे शुभ अवसर पर कोई बांझ मेरे घर पर आए।
चंपा की बात गायत्री सुन लेती है, जिसे सुन, <laughs> हे दुर्गा माँ, ये बांझ शब्द सुनने से तो अच्छा था कि तू मुझे अपने पास बुला लेती। अगर मैं माँ नहीं बन सकती तो उसमें मेरा क्या कसूर है? इन नौ सालों में मैंने कितने हवन करे, पूजा करे, कितने मंदिरों पर गई, लेकिन मेरी ये सूनी गोद नहीं भरी है। दुर्गा माँ, अब तेरा ही सहारा है। मुझे याद तू मेरी सूनी गोद को भर दे या मुझे अपने पास बुला ले, वरना लोगों के मुंह से अपने लिए ऐसे शब्द सुन सुनकर एक दिन मैं खुद ही मर जाऊंगी। एक औरत अपने लिए किसी भी तरह के शब्द को बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन एक बांझ शब्द सुनते ही औरत पूरी तरह से टूट जाती है। गायत्री की जो हालत थी वो गायत्री के अलावा कोई और नहीं समझ सकता था। गायत्री बहू, तू ऐसे उदास मत हो, तेरे चेहरे पर मुझे उदासी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। अगर तू वहां नहीं जा सकती तो मैं भी नहीं जाऊंगी। नहीं माँ जी, ऐसा मत करिए, वरना लोग यही कहेंगे कि बहू ने अपनी सास को जाने नहीं दिया। मैं ना सही, लेकिन कम से कम आप उनकी बहू के होने वाले बच्चे को आशीर्वाद देकर आइए। गायत्री खुद को संभालते हुए और रोज की तरह अपनी सास के साथ छोले भटूरे बेचती है कि तभी,
क्या आप मुझे भी एक रुपए में छोले भटूरे दोगी?
हाँ बेटा, लेकिन आप कौन हो? मैंने तो इस गांव में आपको पहले कभी नहीं देखा।
मेरा नाम वामिका है, मैं अपने माँ बाबा के साथ आज ही इस गांव में आई हूँ। वो लोग घर के सामान रख रहे हैं ना, इसीलिए अभी तक उन्होंने खाना नहीं बनाया।
और मुझे बहुत भूख लगी है। तो यहाँ के बच्चे कह रहे थे कि आप सभी बच्चों को सिर्फ एक रुपए में छोले भटूरे देती हो, इसीलिए मैं माँ से एक रुपये लेकर आई थी।
हाँ बेटा, तुम यहाँ बैठो, मैं तुम्हारे लिए गर्मा गर्म छोले भटूरे लेकर आती हूँ। गायत्री जल्दी से वामिका के लिए गर्मा गर्म छोले भटूरे लेकर आती है और ये पहली बार था कि गायत्री अपने ठेले पर आने वाली किसी बच्ची को पहली बार अपने हाथों से छोले भटूरे खिलाती है। कहने को तो गायत्री और रजनी की ठेले पर दिन में न जाने कितनी छोटी बच्चियां आया करती थी, लेकिन अब गायत्री को हमेशा वामिका का ही इंतजार रहता है।
आंटी, ये मेरी सहेलियां हैं, क्या आप इन्हें भी एक रुपए में छोले भटूरे देंगी?
हाँ बेटा, क्यों नहीं। वामिका अपनी तीन सहेलियों के साथ आती है और गायत्री के ठेले से छोले भटूरे खाती है। इस दिन गायत्री और रजनी के ठेले पर बहुत सारी बच्चियां छोले भटूरे खाने के लिए आती हैं। बहू, आज हमारे छोले भटूरों के ठेले पर पूरी नौ छोटी छोटी बच्चियां छोले भटूरे खाने के लिए आई थी। उन्हें देखकर तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मानो नवरात्रि है और हम नौ कन्याओं को बुलाकर उन्हें भोजन करवा रहे हैं। माँ, बिल्कुल सही कहा, मैं भी यही सोच रही थी। पहली बार हमारे ठेले पर एक दिन में नौ बच्चियां आई हैं। सुबह से काफी अच्छा भी लग रहा है। जब से वामिका ने हमारे ठेले पर आना शुरू किया है तब से दिल को बड़ा सुकून सा मिलता है। ऐसा लग रहा है कि मानो कुछ अच्छा होने वाला है। शाम होते ही रजनी और गायत्री अपने छोले भटूरे का ठेला बंद करती हैं पर अपने घर चल देती हैं। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और एक दिन अचानक गायत्री को उल्टियां शुरू हो जाती हैं। ना जाने बहू ने ऐसा क्या खा लिया, सुबह से इसे उल्टियां हो रही हैं। इसकी तबीयत भी मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही। बेटा जा, जाकर दाई माँ को बुलाकर ले आ, अब वही इसे देखेंगी। दाई माँ आती है और गायत्री को देखती है। दाई माँ, मेरी बहू ठीक तो है? कोई परेशानी वाली बात तो नहीं है ना? अरे बहन जी, कोई परेशानी वाली बात नहीं, बल्कि बहुत बड़ी खुशखबरी वाली बात है। मुबारक हो, आपकी बहू गर्भवती है। क्या मैं माँ बनने वाली हूँ? माँ जी सुना आपने, मैं मैं माँ बनने वाली हूँ। हे दुर्गा माँ, आखिरकार तूने मेरी सूनी गोद भर दी। गायत्री के गर्भवती होने की खबर सुन सारा परिवार बहुत खुश था। उसी रात जब गायत्री सो रही होती है, गायत्री उठो मेरी बच्ची। माँ आप? हाँ मेरी बच्ची, नौ सालों तक तुमने लोगों से बहुत ताने सुने हैं, अब तुम्हारी जिंदगी में सिर्फ खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। तुम्हारा होने वाला बच्चा बहुत भाग्यशाली होगा। इसके कदम से तुम सबकी जिंदगी बदल जाएगी। तुमने हर दिन उन बच्चों को सिर्फ एक रुपए में छोले भटूरे खिलाकर और उन्हें प्यार देकर अपने दिल की ममता को प्रकट किया है।
उस वमिका के रूप में कोई और नहीं बल्कि मैं ही थी। तुमने मुझे अपने हाथों से खाना खिलाकर मुझे धन्य कर दिया। मेरा आशीर्वाद सदा तुम पर और तुम्हारे परिवार पर है। सुबह होते ही गायत्री इस सपने के बारे में घर के सभी लोगों को बताती है। बहू, तू तो हमारे लिए भाग्य लक्ष्मी है। तुझे सपने में साक्षात दुर्गा माँ के दर्शन हुए हैं और उनके इंसानी रूप को तूने अपने हाथों से खाना खिलाया। ये सब सिर्फ तेरी सच्ची भक्ति का ही नतीजा है। इन नौ महीनों में गायत्री हर दिन अपने छोले भटूरे का ठेला लगाती है और हर बच्ची को एक रुपए में ही छोले भटूरे खिलाती है और दुर्गा माता की सच्चे दिल से भक्ति करती है। ऐसे ही नौ महीने गुजर जाते हैं और दुर्गा और गायत्री एक सुंदर सी बच्ची को जन्म देती है। माँ जी, मैं अपनी बेटी का नाम वामिका रखना चाहूंगी क्योंकि ये दुर्गा माता का ही वरदान है। हाँ बहू, क्यों नहीं, अब से ये हमारे लिए हमारी लक्ष्मी है। गायत्री और गायत्री के ससुराल वाले वामिका को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। वामिका के शुभ कदम से ही अब उनकी जिंदगी बदल जाती है। गायत्री की अच्छी भक्ति और श्रद्धा से आज उसकी जिंदगी और उसकी सालों से सूनी गोद भर गई थी और अब उन सब की जिंदगी में एक अच्छा मोड़ आ गया था। ये कहानी हमें यही विश्वास दिलाती है कि आपकी सच्ची भक्ति और श्रद्धा से एक न एक दिन आपके सारे दुख दुर्गा माता जरूर हरण कर लेंगी।